मंत्री शांति धारीवाल बैठक ले रहे हैं और ये बैठक की तस्वीरें दरअसल Jaipur water supply and sewerage board की ये बैठक है। अपने निवास पर यह बैठक ले रहे हैं और पिछली सरकार में इस बोर्ड का गठन किया गया था। बोर्ड के गठन के बाद ये दरअसल पहली बैठक है और नगरीय विकास मंत्री हैं बोर्ड के पदेन अध्यक्ष। बोर्ड की बैठक में विचार यहां पर होगा और बोर्ड के बिजनेस प्लान और एचआर पॉलिसी पर भी विचार किया जाएगा। तो ये एक्सक्लूसिव तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं और एक्सक्लूसिव तस्वीरें दरअसल शांति धारीवाल जो कि UDH मंत्री हैं वो यहां पर बैठक ले रही हैं। तमाम अधिकारियों को यहां पर बुला लिया गया है, अपने आवास पर यह बैठक ले रहे हैं। Jaipur water supply and sewerage board की यह बैठक है और पिछले कार्यकाल के दौरान इस बोर्ड का गठन किया गया था और कहा जा सकता है कि पहली ये बैठक है। अब इसका एजेंडा क्या है ये भी हम आपको बता रहे हैं। एचआर पॉलिसी इसका एजेंडा है और इसके अलावा किस तरीके से फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग यहां पर किया जाए ये भी दरअसल एक बड़ा मुद्दा इसके अंदर रहना है। और जाहिर है अगर यहां पर बैठक ली जा रही है तो जनता को किस तरीके से ज्यादा से ज्यादा राहत दी जा सके ये अपने आप में प्रायोरिटी पर एजेंडा रहता ही है। तो ये एक्सक्लूसिव तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। UDH मंत्री शांति धारीवाल अपने आवास पर यह बैठक यहां पर लेते हुए नगरीय विकास मंत्री हैं, दरअसल बोर्ड के पदेन अध्यक्ष भी वही हैं और बोर्ड की बैठक में विचार यहां पर किया जाएगा। और विचार किन बातों को लेकर यह हम आपको बता रहे हैं। बोर्ड के बिजनेस प्लान और एचआर पॉलिसी पर विचार यहां पर किया जाएगा। UDH मंत्री शांति धारीवाल एक्टिव मोड में नजर आ रहे हैं और अक्सर देखा जाता है कि जब वो कोई मंत्रालय संभालते हैं तो फिर एक्टिव मोड में ही नजर आते हैं। इस दौरान अधिकारियों को हड़काते भी नजर आते हैं। डेडलाइन के बाद अगर काम नहीं होता है तो फिर उसके लिए जवाब मांगते हुए भी नजर आते हैं। और पिछले 10-15 दिन में अगर उनका पूरा दिनचर्या को समझा जाए तो फिर समझ में आता है कि वो लगातार अलग-अलग परियोजनाओं को लेकर भी एक्टिव मोड में नजर आए हैं, फिर चाहे वो रिंग रोड की परियोजना हो या फिर मेट्रो के विस्तार की परियोजना हो। इसके अलावा उनके मंत्रालय के जितने भी काम लगातार वो एक्टिव रहते हैं और चूंकि वो पहले भी ये जिम्मेदारी संभाल चुके हैं इसलिए उनको बारीकी से इसकी पूरी जानकारी रहती है। और अब वो अपने आवास पर बैठक यहां पर ले रहे हैं। Jaipur water supply and sewerage board की यह बैठक है जिसमें वो दरअसल इन संभावनाओं को जानेंगे कि फाइनेंशियली किस तरीके से स्ट्रॉन्ग यहां पर किया जाए और एचआर पॉलिसी को किस तरीके से ट्रांसपेरेंट बनाई जाए। ये दरअसल वो एजेंडे जिसके लिए इस बैठक को बुलाया गया, आहूत यहां पर किया गया और तमाम अधिकारियों को यहां पर बुलाया गया। जरा देखिए अधिकारी भी पन्ने पलटते हुए नजर आ रहे हैं। जाहिर है उन संभावनाओं को तलाश रहे हैं कि मंत्री जी ने अगर अचानक से कोई सवाल पूछ लिया तो उसका जवाब किस तरीके से यहां पर दिया जाएगा और इसीलिए वो लगातार अपनी ही उन फाइलों को पढ़ रहे हैं जो फाइलें वो दरअसल लेकर आए हैं। और इसको चाहे मंत्री जी की एक्टिवनेस कहिए या फिर अधिकारियों को मंत्री जी के प्रति गंभीरता कहिए, आप इसमें कुछ भी कहिए, लेकिन अगर मंत्री जी बैठक के लिए यहां पर बैठे हैं, मीटिंग यहां पर ले रहे हैं, तो उससे पहले अधिकारी जो फाइल लेकर आए हैं उनको भी वो खंगालने में लगे हैं कि अगर मंत्री जी ने कुछ पूछा तो फिर जवाब किस तरीके से दिया जाएगा।